तो मेरे भाईयो मैं कुछ लोगों को देखता हूँ जो अपना पैसा ऐसे कपड़ों पर खर्च करते हैं जो कि बिल्कुल भी वर्सेटाइल नहीं होते और इसी वज़े से फिर उन लोगों को बहुत जादा मुश्किल होती है उन कपड़ों को एक दूसरे के साथ मैच करके एक आउटफिट क्रियेट करने में आप काफी सारे आउटफिट भी बना सकते हो जो कि मैं आपको वीडियो में भी बना कर दिखाऊंगा वो भी बहुत कम पैसो में भाई ये वीडियो आपके बहुती काम आने वाली है इसलिए आपको ये करना है कि आपको इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल ध्यान से देख पास होनी चाहिए जिनको यूज करके आप बहुत सारे आउटफिट बना सकते हो तो भाई पहली पैंट है ब्लैक कलर की चीनो पैंट भाई आपके पास कोई जीन्स या पैंट हो या ना हो बट आपके पास एक ब्लैक कलर की चीनो पैंट हमेशा होनी चाहिए ब्लैक कलर की जीन्स लेनी चाहिए या ब्लैक कलर की चीनो पैंट लेनी चाहिए तो भाई इस confusion का सबसे अच्छा solution है कि आप ब्लैक कलर की चीनो पैंट लो जिसको use करके आप बहुत सारे outfit बना सकते हो casual से लेके semi-formal तक और अगर ब्लैक जीन्स की बात करू तो आपको जीन्स को सिर्फ सर् ब्लम्स को face करना पड़ सकता है तो इसी वज़े से आपके लिए सबसे अच्छा यही होगा कि आप अपना पैसा ब्लैक जीन्स की बजाए ब्लैक चीनो पर invest करो जिसे आप गर्मियों के season में तो पहनी सकते हो बट उसके साथ साथ आप चीनो उसको कभी कभी सर्दियों में पैन सकते हो तो भाई दूसरी पैंट है जो आपके पास हमेशा होनी चाहिए वो है ग्रे कलर की चीनो पैंट भाई ग्रे मेरा ब्लैक के बाद सबसे फेवरेट कलर है जिसकी चीनो पैंट को में अलग-अलग आउटफिट बनाने के लिए यूज करता हूँ क्यूंकि ग्रे एक ऐसा कलर है जिसे आप काफी सारे अपरवेर्स के साथ इजली मैच करके पहन सकते हो और भाई ग्रे कलर की चीनो पैंट को आप किसी भी ओकेजन पर बिना किसी डाउट के आसानी से पहन सकते हो इस पैंट के साथ मेरा एक फेवरेट आउटफिट है जिसे मैं आपको स्निकर फारफिट आपको काफी मीचोर लुक देगा जिससे आप दिखने में बहुती स्टाइलिश लोगे इस आउटफिट को आप अपने कोलीज में पैंट कर जा सकते हो अपने ट्यूशन में पहन कर जा सकते हो और साथ ही साथ आप कोलेज, ट्यूशन और किसी की बड़े पार्टी वगएरा में पहन कर जा सकते हो तीसरा उटफिट है जिसमें आप ब्लैक चीनों के साथ अपनी वही राउंड नेक वाली वाइट टी शॉट पहन सकते हो या अगर आपके पास वाइट कलर की शॉट है तो आप उसका भी यूज कर सकते हो और इनके उपर आपको एक ग्रे कलर का ब्लेजर पहनना है और उसके साथ शू में आपको वाइट स्निकर पहनने है ये एक कैजूल आटफिट भी है और ये एक सेमी फॉर्मल आटफिट भी है आप इस आटफिट को किसी कैजूल पार्टी में पहन सकते हो और साथी साथ आप इसे किसी की शादी वगेरा में भी आसानी से पहन कर जा सकते हो चोथा आटफिट है जिसमें आप अपनी ब्लैक चीनो के साथ राउंड नेक वाली ब्लैक टी शॉट पहन सकते हो और उसके उपर आप अपना वही ग्रे कलर का blazer पैन सकते हो और उसके साथ शू में आप अपना वही white sneaker पैन सकते हो ये भी एक semi-formal outfit है जिसे आप party वगरा में पैन कर जा सकते हो और अगर आपको एक पूरा party outfit चाहिए तो आप अपने white sneaker को replace कर सकते हो black loafers या black Chelsea boots है भाई आप ऐसे ही black chino pants के साथ और भी काफी सारे outfit बना सकते हो जैसे कि आप अपनी screen पर देख सकते हो तो भाई अब बात करते हैं कि आप grey color की chino pants के साथ कौन-कौन से outfit बना सकते हो तो पहला outfit है जिसमें आप grey chino के साथ एक white polo t-shirt पैन सकते हो और उसके साथ shoe में आप अपना white sneaker पैन सकते हो इस outfit को आप अपने college और t-shirt पैन कर जा सकते हो दूसरा outfit है जिसमें आप grey chino के साथ एक plain black shirt पैन सकते हो और shoe में आप उनके साथ अपने white sneaker पैन सकते हो यह outfit भी आपको काफी attractive look देगा जिसे आप casually कहीं पर भी पैन कर जा सकते हो और अगर आप white sneakers को black color के lofer से replace कर दोगे तो आप इस outfit को किसी की शादी या party वगरे में भी पैन कर जा सकते हो तीसरे outfit में आपको अपनी grey chino के साथ एक maroon color की round neck t-shirt पैननी है और उसके साथ आपको अपने white sneakers को पैनना है यह भी एक casual outfit है जिसे आप किसी भी casual occasion पर पैन कर जा सकते हो और साथी साथ भाई यह मेरा favorite outfit है ऐसे ही भाई आप grey color की chino pant के साथ और भी काफी सारे outfit बना सकते हो जैसा कि आप अपनी screen पर देख सकते हो तो भाई मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को like करके channel को subscribe जरूर से कर देना और अगर आपने मुझे instagram पर follow नहीं क्या हुआ है तो आप मुझे instagram पर भी follow कर लेना क्योंकि मैं अपने instagram पर जल्दी कुछ special करने वाला हूँ link आपको नीचे description में मिल जाएगा वहाँ से आप मुझे follow कर सकते हो और हाँ भाई अगर आपने मेरी वीडियो को पहली बार देखाया है तो आप मेरी इन दोनों वीडियो को भी एक बार जरूर से चेक करना तो भाई आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए खत्म बाई बाई टाटा